दोस्तो इशिया खेलो में सुन्ट पतक जीतने वाले भारतिय फुटबॉलर और उलम्बिन तुलसिदास बलराम जी का गुरुवार को लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया। समचार एजनसी पी टी आई ने अपनी रिपोर्ट में तुलसिदास के परिवार के सूतरों के हवाले से ये जानकरी दी है। तुलसिदास जी 87 साल के थे और वह कोलकता में उत्तरपारा में हुंगली नदी के पास एक फ्लैट में रहते थे। 1962 के इश्याई चेंपियन को 26 दिसंबर को अस्पताल में भरती कराया गया था। उनको यूरीनरी इंफेक्शन हुआ था। बलराम जी भारतिय फुटबॉल की गोल्डन जेनरेशन का हिस्सा भी रह चुके हैं। उन्होंने 1950 से 1960 के बेच चुन्नी गोस्वामी और पीके बैन इनर्जी के साथ भारतिय टीम का प्रतनिद्द किया और उनके तीगड़ी काफी मशूर भी रही थी। भगवान उनकी आत्मा को शांती दे।